आपके लाइफ के इस स्टेज पर आप पीछे मुड़ के देखते हो तो क्या फील होता है इस इंडस्ट्री के बारे में, खुद की ज़िंदगी के बारे में?
क्यों mankind को इतनी सक्सेस मिली, उसका रीज़न है ड्रीम कम ट्रू। मैंने ट्रैवल किया है लखनऊ से और फैज़ाबाद में बस के अंदर पाँच घंटे सीट नहीं मिलती थी, अपनी अटैची पर बैठकर ट्रेन के लिए वेट किया है बारह घंटे, उससे भी ज़्यादा।
अभी भी उतनी ही ड्राइव है। कंस्पिरेसी थियरीज, इल्यूमिनाटी कहते हैं कि बहुत अमीर लोग हैं जो सीक्रेट में रहते हैं और दुनिया को कंट्रोल करते हैं। Is it true कि अगर लोग ज़्यादा बीमार पड़े तो आपको प्रॉफिट्स मिलेंगे?
सो, आज की डेट में people have become very careful कि वो क्या कर सकते हैं।
आम जनता को Pharma Industry के बारे में क्यों जानना चाहिए? क्योंकि बहुत सारे लोग ना Podcast इस नज़रिए से देखते हैं कि यार मुझे क्या मिलेगा इस Podcast में से। तो आप क्या कहना चाहोगे उन लोगों को?
जब मैं उन्नीस साल का था तो मेरे भाई ने मुझे बोला कि आप इस प्रोफेशन में आइए। कंडीशन क्या थी, साढ़े आठ बजे के बाद घर पे नज़र मत आना और दस बजे से पहले वापस मत आना। नौ साल लगातार तीन सौ पैंसठ दिन मैंने ऐसे काम किया,
तो आपने कहा कि इंडिया सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है वायग्रा का।
किसी भी दवाई का।
इंडिया में लोग खरीदते हैं वायग्रा?
अब मैनफोर्स कॉन्डम लॉन्च क्यों किया था हम लोगों ने? Because we had Manforce tablets. जहाँ पर भी एस सी एक्स आता है लिखा हुआ, वहाँ पर look at the eyeballs,
hmm, Bharat में हर कोई कॉन्डम्स यूज करता है क्या सर?
बहुत कम लोग, लेकिन पहले के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा यूज़ होना शुरू हो गया है।
आज का एपिसोड एंटरप्रेन्योरशिप स्पेशल एपिसोड है दोस्तों। बहुत सारे लोगों को एंटरप्रेन्योर बनना है ना, पर शार्क टैंक जजेस के अलावा भी इस देश में बहुत सारे बहुत ज़्यादा इंस्पायरिंग एंटरप्रेन्योरशिप के स्टोरीज हैं। जुनेजा ब्रदर्स हर साल भारत के रिच लिस्ट पर अपीयर होते हैं। They one of the richest families in India. पर उनकी शुरुआत हुई थी एक मिडिल क्लास बैकग्राउंड से। आज जुनेजा ब्रदर्स की कहानी जानिए rajeev juneja के थ्रू। बहुत दिलदार कॉन्वर्सेशन है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। पर मैं ये चाहता हूँ कि आप इस Podcast से इनके एटीट्यूड और इनके माइंडसेट के बारे में जानें। हमारा देश बहुत तरक्की करने वाला है, आने वाले सालों में बहुत सारे बड़े-बड़े एंटरप्रेन्योर्स निकल के आएंगे भारत से। पर उन सारों को यही रिक्वेस्ट है कि rajeev juneja जैसे लोगों से ऑनलाइन मेंटरिंग trs के थ्रू लीजिए। यह है Mankind Pharma के को founder Rajeev Juneja on TRS। Rajeev Juneja sir का स्वागत है trs के एक बहुत स्पेशल एपिसोड में।
Thank you Ranbir, I am very excited to meet you. Feeling different here, fun लग रहा है।
क्यों सर? ओके, इस स्टूडियो में
हाँ, नाइस अरोमा है, एटमॉस्फेयर है, ambience is amazing, enjoying it, liking it, positivity है।
I am glad. अच्छा, खुशी फील हुई ये बात सुनकर।
<laughs>
ओके, ये जो टॉपिक है सर, Pharma Industry का टॉपिक, इसके बारे में मुझे जेन्युइनली जानना है, सिर्फ Podcast के लिए नहीं, बट हमेशा किसी से सवाल पूछने थे Pharma Industry के बारे में, क्योंकि इन माई आईज जितना मैंने जाना है, और बहुत कम जाना है Pharma Industry के बारे में, पर जितना मैंने जाना है शायद वर्ल्ड की एक बहुत ज़्यादा अंडररेटेड इंडस्ट्री है। बहुत लोगों को इसके बारे में पता नहीं है, बट uh, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है from a world wide scale, और ग्रोथ uh, पोटेंशियल भी बहुत ज़्यादा है। और कहा जाता है कि India is a pharma capital of the world. तो आप इस सवाल का जवाब बेसिक से स्टार्ट करें सर, और फिर पूरे हमें एक पर्सपेक्टिव दीजिए।
Indian Pharma Industry का साइज़ होगा अप्रॉक्सीमेटली फोर लाख करोड़ रुपीस का, ये इसका साइज़ है। और uh, ऐसा बोलते हैं कि every third fourth tablet sold in Europe, America comes from India. Formulations. और it's formulation का मतलब हुआ कि जैसे आप कोई भी टैबलेट खाते हैं, कोई भी कैप्सूल खाते हैं, कोई सिरप लेते हैं, कोई इंजेक्शन लेते हैं, उसको हम फार्मूलेशन बोलते हैं।
फॉर्म formulation sir
आ, इसके अंदर इंग्रेडिएंट क्या होता है? फॉर एग्जांपल आपको बुखार हुआ, आपने फॉर एग्जांपल क्रोसिन खाई, तो उस क्रोसिन में क्या है?
जी,
एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, जिसको हम बोलते हैं रॉ मटेरियल, वो है पैरासीटामॉल। तो पैरासीटामॉल तो एक एपीआई हो गया जो बुखार कम करेगा, लेकिन उसका व्हीकल क्या है? टैबलेट।
मतलब एक एक्टिव चीज़ होती है हर दवाई के अंदर, उसका कोर होता है, और उस कोर चीज़ की वजह से वो बीमारी फाइट होती है बॉडी के अंदर, और उसके साथ साथ व्हीकल होता है।
हाँ जी,
व्हीकल मतलब आजू बाजू वाला सामान।
आजू बाजू वाला सामान जैसे उसके अंदर एक्सिपिएंट्स हो गए, उसको जैसे फार्मूलेट करना है, टैबलेट की शेप देना है। अगर आप फाइव हंड्रेड मिलीग्राम की पैरासीटामॉल देखिए तो उसका वज़न फाइव हंड्रेड मिलीग्राम नहीं होगा, उसका वेट होगा एक ग्राम हो सकता है, डबल हो सकता है, ट्रिपल हो सकता है, क्योंकि उसके अंदर एक्सिपिएंट्स होते हैं, उसको कंप्रेस करना पड़ेगा, उसके अंदर डालना पड़ेगा जिससे उसको इफेक्टिविटी आएगी, एपीआई, तो वो होता है। तो हिंदुस्तान फेमस है बहुत ज़्यादा इस बात के लिए कि हम लोग बहुत बड़े एक्सपोर्टर हैं, और यहाँ की क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती है।
क्यों?
बहुत पुराना ट्रेडिशन है, बहुत टाइम से ऐसा होता आ रहा है। यहाँ पर एक्सपर्ट्स हैं, एक्सपर्टाइज हैं, फैक्ट्रीज़ हैं, साइंटिस्ट हैं, फार्मासिस्ट हैं। तो समहाउ एक ट्रेडिशन बन गया है कि India is very very good in this.
जिसकी वजह से बहुत फेमस मानते हैं। और ये हम सब लोग जेनरिक के नाम से जानते हैं जब इसको हम एक्सपोर्ट करते हैं।
ओके।
जेनरिक का मतलब हो गया सिर्फ पैरासीटामोल, एपीआई के नाम से इसको जेनरिक बोलते हैं। ब्रांडेड जेनरिक इसको बोलते हैं क्रोसिन को, या manforce tablet आती है हमारी, तो उसमें सिल्डेनाफिल साइट्रेट है। तो सिल्डेनाफिल साइट्रेट किस नाम से फेमस है? Most popular is Viagra.
Viagra, मतलब क्रोसिन और वायग्रा <laughs> भारत में बनता है, भारत की देन है।
वायग्रा तो बेसिकली क्या है कि वो एक यूएस का प्रोडक्ट है, बट सिल्डेनाफिल साइट्रेट जो उसका एपीआई हिंदुस्तान में भी बनता है। Indian pharma industry is growing at a nice pace, और इसको हम बोलते हैं बहुत ही डिफेंसिव सेक्टर है ये, इन द सेंस कि आप याद कीजिए कुछ टाइम पहले रिटेल बूम आया था, इंटरनेट बूम आया था, बैंकिंग बूम आया था, इट वाज अर्ली 2000।
जी।
और uh, उस टाइम पर सब इंडस्ट्री के अंदर एट्रिशन हुआ था, uh, थोड़ा सा नीचे गए थे, चाहे इकॉनमी ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, this is called defensive sector. Why? Because आप बीमार होंगे दवाई खानी पड़ेगी, आप डिप्रेस होंगे तो भी खानी पड़ेगी, आप खुशी में दारू पियोगे तभी बीमार पड़ोगे, कुछ ना कुछ तो होगा ही आपका।
मतलब रोटी, कपड़ा, मकान और दवाई।
और मकान, दवाई, बिल्कुल।
ओके।
आ, कुछ ना कुछ इसके अंदर हमेशा होता ही रहेगा। आ, जैसे खाना ऐसा मानते हैं फूड इंडस्ट्री और दवाई की इंडस्ट्री जिसको हम बोलते हैं बहुत डिफेंसिव है, this will always grow, cyclical नहीं है ये।
ओके, बहुत सारे सवाल पूछने मुझे, बहुत सारे सवाल, आपने मुझे एक टेंजेंट दे दिया। आ, पहले ये बताइए, आपके लाइफ के इस स्टेज पर आपने इस कंपनी को फाउंड करी है, Mankind Pharma को फाउंड करी है, बहुत कुछ देखा, फेलियर्स देखे हैं, ग्रोथ देखी है, अब बहुत अग्रेसिव ग्रोथ हो रही है आपकी कंपनी की, पर अब जब आप पीछे मुड़ के देखते हो तो क्या फील होता है एज अ ह्यूमन बीइंग, इस इंडस्ट्री के बारे में, खुद की ज़िंदगी के बारे में क्या सोचते हो?
सबसे पहला वर्ड जो दिमाग में आता है वो आता है डेस्टिनी का, कि बाय डिफ़ॉल्ट मेरा भाई who basically started this company, Ramesh Juneja, he brought me in this line.
ji,
I am a college dropout. He said to me, college छोड़ो और काम करो, because I come from a very lower middle class family. My father was a clerk, and when you come from that family background, आपको बहुत सारी इनसिक्योरिटीज़ होती हैं, पैसे नहीं हैं, और जो बातें हम सुनते हैं वो हमने फील करी होती हैं कि आ, पैसे की वैल्यू, पैसे की वैल्यू कैसे कि अगर आपने ज़िंदगी भर वो कपड़े पहने हैं जो आपके बड़े भाई के थे, बड़ा भाई बड़ा हुआ उसके कपड़े आपने पहने।
मतलब
सो स्केरसिटी में जब आप रहते हैं तो you are very hungry, तो you want to do something. और uh, उस टाइम पर मेरे भाई ने बोला कि he started a company, he used to work in Lupin Laboratories as a rep, as a manager. First उसकी जॉब ये थी। And then he started his first company in 1984. Uh, एक लाख रुपए से वो कंपनी स्टार्ट हुई थी। uh, और होता क्या है कि जब आपको कोई नहीं जानता, आपके पास कुछ नहीं होता, कंपनी का ब्रांड नहीं होता, तब आप ब्रांड बनते हैं। And then you pull the company. Fast forward 95 में वो कंपनी हमने अपने एक पार्टनर को दे दी and this company Mankind was started.
Okay, मैं सॉरी एक रूड चीज़ कहना चाहूँगा पर बुरा मत मानना, मैं मत एक स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ कह रहा हूँ और ये मैं हम मेरी ऑडियंस के लिए कह रहा हूँ ताकि वो जाने आपके लाइफ का कॉन्टेक्स्ट। सर की शुरुआत के बारे में आपने जाना, मैं प्रेजेंट के बारे में कुछ कहना चाहूँगा। आप टॉप थर्टी रिचेस्ट इंडियंस में हो अभी, तो वहाँ से लेकर यहाँ तक इस जर्नी के बारे में आप कुछ कहना चाहोगे?
Dream come true, it looks like that. ऐसा लगता है कि यहाँ पहुँच गए, लेकिन जब आप यहाँ पहुँचते हैं तो ये पेपर पे दिखता है बड़ा। आ, कभी भी इसको अगर ऐसे देखेंगे कि हम मैं I am thirty one of the thirty rich richest guy, तो गलत होगा वो। जिस दिन आ, उस पर्टिकुलर टेंजेंट में चले जाएंगे तो ग्राउंड रियलिटी से दूर चले जाएंगे। It's just something happening, we are happy, bonus है।
bonus है,
और गुरुद्वारे में जाते हैं ना, तो जब आपको प्रसाद देते हैं तो अपनी झोली फैलाते हैं, तो ऐसा बोलते हैं जितना मिलता है उतना दे दीजिए, पता नहीं कब ये टाइम निकल जाएगा।
जी।
सो ऐसा लेते हैं कि अगर ये टाइम ऐसा अच्छा चल रहा है तो बहुत अच्छा करें। We should not become complacent, we should not at all become careless. और मेहनत करें और आगे बढ़ें,
अभी भी उतनी ही ड्राइव है,
उससे भी ज़्यादा।
क्यों?
अब डिफरेंट ड्रीम्स हैं। किसी ज़माने में ड्रीम था कि आ, पैसे आ जाएं, हैव ए कंफर्टेबल लाइफ। फिर आपका होता है कि एक ड्रीम सबका होता है, we all want to become great, we want to write a story, सबका, very honestly. So that's a dream. Ninety five में फर्स्ट टाइम जब mankind ने पहले साल we did five crore rupees sales, पाँच करोड़ की सेल हमने करी। तो उसके बाद एक ही सोच आई, जो हमने पूरे साल में करी है क्या एक महीने में कर लेंगे? With this thought we have run this company. Ninety five पाँच करोड़, टू थाउजेंड फिफ्टी करोड़, Uh, 2005-6, 500 crore. 2016-17, 5,000 crore. Now dream is 50,000 crore. This year, uh, 10,000 crore. That's a way.
ऐसे जंप्स कैसे होते सर? मतलब इंटरनेशनल एक्सपेंशन की वजह से भारत में ही?
Uh, नहीं, भारत में ही हम बहुत ही ज़्यादा इंडिया सेंट्रिक रहे हैं और बिलीफ इस बात का किया है कि डाइल्यूट क्यों कर रहे हो आप, इन द सेंस व्हाट कि हिंदुस्तान बहुत बड़ा है।
मतलब?
जस्ट गिविंग यू एग्जाम्पल, जब हमने mankind को स्टार्ट किया था तो सब कंपनियों का, फार्मा कंपनीज का एक स्टाइल था काम करने का, बड़े शहर से, बड़े बड़े शहर मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, चेन्नई से लॉन्च करो और छोटे शहर में आइए आप। That was the way. We have always been contrarian, उल्टा करते हैं सब कुछ। उसका रीज़न भी है। वो बोलते हैं ना कि what's mother, I mean need is mother of invention, right? Scarcity is grandmother of creativity.
<laughs> वाह,
ऐसा फैक्ट है। आपके पास पैसे ही नहीं है तो कैसे बड़े शहर में लॉन्च करोगे, इतना खर्चा कैसे करोगे? So our approach was let's start the company bottom up, छोटे शहर से, स्मॉल टाउन, माइक्रो से माइक्रो इंटीरियर्स के अंदर, and slowly and gradually upward journey took up. एक, एक तरफ uh, जब सारा, सारी की सारी फार्मा कंपनीज के पास होते थे sales reps, you understand, medical representatives, 300 पूरे हिंदुस्तान के अंदर
मतलब सेल्स प्रोफेशनल्स होते हैं जी।
सेल्स प्रोफेशनल्स। Mankind में सिर्फ यूपी के अंदर ही थे 175। Absolutely, I mean deepest coverage
अपने यूपी को टारगेट किया।
यूपी से है।
Okay.
Uh, first it was Western UP, and then UP, then Haryana, and Punjab, and MP. We have evolved slowly and gradually. जैसे अगर आप देखो तो आपको लगेगा कि mankind जो है it's 28 years old company, but uh, it is 28 years old in UP, uh, 27 years old in Punjab, Haryana, 26 years old in Madhya Pradesh, 20 years old in Maharashtra.
मैं बहुत टाइम बाद ऐसी एक एंटरप्रेन्योरशिप वाली कॉन्वर्सेशन कर रहा हूँ ऑनेस्टली, क्योंकि ऑडियंस आजकल एंटरप्रेन्योरशिप के कॉन्वर्सेशंस नहीं देखती, पर मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि गूज बम्प्स फील हो रहे हैं।
Hmm. Thank you.
मतलब जो भी आप कह रहे हो, आ, मैं आपको थोड़ा सा स्टॉप करना चाहूँगा। एक छोटी सी कहानी दोहराना चाहूँगा। ये मैंने एक्चुअली Instagram पे कल पढ़ी, तो फोर लाइन स्टोरी, ठीक है? तो फोर लाइन्स मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, पर मैं hindi में समझा दूंगा।
हम्म।
एक गरीब बच्चा एक बिलियनर के पास जाता है और कहता है कि एक दिन मैं भी आपकी तरह बनूंगा।
हम्म।
आसपास के सारे लोग हंसने लगते हैं सिवाय बिलियनर और गरीब बच्चा, क्योंकि उस बिलियनर को पता है कि ये गरीब बच्चा सही सोच रहा है, कि शुरुआत कहीं से तो होती है। एनी गो आंसर।
और this how we started. और हमें लगा इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, बहुत अपॉर्चुनिटी है, लोगों को नज़र ही नहीं आ रही। से वाइट स्पेसेस, अपॉर्चुनिटीज़, ये हमें लगा। And that is how we have grown. बहुत लोगों ने when you become successful तो बहुत आपको लोग एडवाइस करते हैं, आप एक्सपोर्ट कीजिए, आप अफ्रीका में जाइए, आप रशिया में जाइए। नहीं, हमें हिंदुस्तान में रहना है और हम हिंदुस्तान में बहुत अच्छा कर रहे हैं और हिंदुस्तान बहुत बड़ा है और हिंदुस्तान के अंदर बहुत सारे कंट्रीज़ हैं। आपकी Marketing Strategies जो hindi बेल्ट की है वो अलग होंगी, बड़े शहर में अलग होंगी, आंध्र प्रदेश में डिफरेंट होंगी, केरला में डिफरेंट होंगी। If you don't have regional strategies you will not become successful. एक यूनिवर्सल सी आपने स्ट्रैटेजी ली, ऐसा करेंगे, नहीं चलेगा, बिल्कुल नहीं चलेगा।
भारत में
भारत में भारत अलग है, इंडिया अलग है। आप यहाँ बैठे हैं, ये इंडिया है। लोगों को एक्चुअली में भारत पता ही नहीं है। सुनते हैं हम लोग, फोटो में देखते हैं, but once you go over there, उस जब आप टाइम बिताते हैं ना, तब आपको चलता है कि भारत क्या है। बहुत वाइब्रेंट है, बहुत पॉजिटिव है, उसके अंदर बहुत एनर्जी है और सबसे बड़ी बात क्या है, बहुत बड़ा इमोशंस हैं, स्ट्रॉन्गेस्ट इमोशंस। इमोशंस ही आती है एनर्जी।
Pharma Industry सेल्स प्रोफेशनल से ड्रिवन होती है।
बिल्कुल, because आपकी ब्रांडिंग होती है, you promote your brands. Doctors क्या लिखता है? डॉक्टर ब्रांड लिखता है।
हम्म,
डॉक्टर आ, कभी रॉ मटेरियल एपीआई नहीं लिखता, because Hindustan के अंदर Pharma Industry में क्वालिटी की बहुत बड़ी इनइक्वालिटी है। बहुत सारी फैक्ट्रीज हैं, कोई फैक्ट्री लगती है छोटी सी और कोई बहुत एडवांस, तो बड़ा फ़र्क है। इसलिए तो इसलिए जो branded generic dominates Indian market, ये इसका रीज़न बेसिकली आता है इसका।
ओके। मुझे दोनों बिजनेस के सवाल भी पूछने और फार्मा के सवाल भी पूछने।
पूछिए।
कभी Podcast किया आपने?
मैं करता हूँ।
ओके।
हाँ, Podcast मैं कैसे करता हूँ कि I just, मैं जब कंपनी में साइज इतना बड़ा जाता है, there was a time I used to meet everybody in person, सबसे मिलता था।
Intra company podcast, खुद की कंपनी के लिए।
intra company Podcast, हाँ अपना कैसे मैसेज पहुँचाऊँ लोगों के पास।
ओके
So initially I to record, उनको भेजता था। तब मुझे लगा रिकॉर्डिंग से बात जमती नहीं है, ऑडियो रिकॉर्डिंग सिर्फ, so it should be audio video.
Okay.
So iPad सामने रखा, लाइट ऑन करी एंड स्टार्ट टॉकिंग।
कितने लोग काम करते हैं आपकी कंपनी में?
22,000।
<laughs> वाह, ओके।
हाँ
बहुत बेसिक सवाल पूछूंगा, कैसे मैनेज करते हो 22,000 लोगों को?
बताओ। मैं कुछ मैनेज नहीं करता, पीपल मैनेज।
आप आप ऑन the daily क्या काम करते हो, डे टू डे क्या काम करते हो?
ये चेक करता हूँ कि कंपनी के अंदर कैसा कल्चर है। I meet top heads number one, उनसे रोज़ ही बात करता हूँ, बहुत फ्रीक्वेंटली मिलता हूँ और आ, कभी एक डिपार्टमेंट में जाके बातें कर ली, गप्पे मार ली, कभी दूसरे में चले गए, कभी तीसरे में चले गए, कभी चौथे में चले गए।
कितने लोग?
I consider myself gatekeeper of the organization. जब आई एक बार आप अपनी पावर अपने लीडर्स को डेलीगेट कर देते हो, then you are suppose to trust them, लेकिन उनसे मिलते रहना होता है।
हम्म,
और Mankind uh, के अंदर हम ऐसा मानते हैं, because we are on expansion spree, बहुत आगे बढ़ रही है, तो आप शुरू में हमारी फ़िलासफ़ी क्या थी कि सिर्फ अपने ही मैनकाइंडियंस को हम प्रमोट करते थे।
मतलब Mankind मतलब
Mankind में लोग काम करते हैं। डे वन से हमने, हमारी कंपनी में क्या है कि टारगेट्स नहीं है, sales, pharma company, no targets. तो सेल कैसी होती है? हर चीज़ अटैच्ड है उनके इंसेंटिव से,
परफॉर्मेंस बेस्ड।
परफॉर्मेंस बेस्ड। आप जितना करेंगे आपको मिल जाएगा, it's your choice. और हर आदमी को ज़्यादा पैसा कमाना है, and once you start living a particular lifestyle, आप उससे नीचे नहीं आ सकते, आपको काम करना पड़ेगा।
ओके, मैं आपके साथ एज अ पॉडकास्टर बात नहीं कर रहा, तो don't mind some of the rude questions, मैं बहुत डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछूंगा, पर ये मैं सिर्फ सीखने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं ये चाहता हूँ कि भारत भी सीखे इस कॉन्वर्सेशन के थ्रू। जो आपने कहा कि आपका एक अपर लेयर ऑफ लीडरशिप है जो बेसिकली कंपनी का अलग अलग वर्टिकल्स चला रही है, आप उनसे बस बात करते हो, दैट्स योर रोल नाउ, आप उनको मैनेज करते हो in some ways, I am sure उनको मेंटरिंग देते हो, uh, और वो बेसिकली कंपनी को ड्राइव कर रहे हैं, कंपनी की ग्रोथ को ड्राइव कर रहे हैं।
हाँ जी।
एंड I am sure कि एज अ फाउंडर आपकी खुद की भी क्रिएटिविटी होगी, तो आप आइडियाज़ दोगे लोगों को। Am I right in saying this?
कभी भी आप सिर्फ एक साइलो में रहकर, हेड ऑफिस पर रहकर, लोगों से बात करके कभी आइडियाज़ नहीं दे सकते। You need to go to your people as well.
तो आप सिर्फ आ, मैं सिर्फ उन लोगों से नहीं मिलता जो हेड्स हैं, मैं उनके नीचे के लोगों से बहुत मिलता हूँ।
जी।
I am in touch with everybody. जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई मीटिंग हुई तो उस पर चले गए, जो कॉमन मीटिंग है जिसके अंदर सब लोग बैठे हुए हैं, junior seniors everybody sitting, just spend few hours and you get so much of ideas.
ओके। ji. Okay.
Creativity एक ऐसी चीज़ है, ये कहीं कोने में बैठ कर नहीं मिलती। जब आप ऑपरेशंस में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, बातें करते हैं इन पर्सन, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलता है, क्योंकि लोग जो चीज़ बहुत छोटी मानते हैं, पता नहीं कितनी बड़ी है वो। और ज़्यादातर आइडियाज़ नीचे से ही आते हैं। आ, थोड़ा सा फिल्टर हो जाते हैं। अगर आपको फर्स्ट लाइन मैनेजर देगा तो अपना ऐड करेगा, सेकंड लाइन देगा तो डबल फिल्टर, उसके ऊपर तो triple filter.
हम्म।
So nothing wrong in meeting people, हमेशा मिलना चाहिए, हमेशा मिलता हूँ मैं लोगों से। सबसे इम्पोर्टेंट क्या आता है कि ये बड़ी मेटलिस्टिक दुनिया है। जब हमारे पास कुछ भी नहीं था, mankind का एट्रिशन रेट तब भी इंडस्ट्री के कंपैरिजन में मिनिमल था, हाफ से भी कम था। जितना इंडस्ट्री का है उसका भी आधे से आधा। उसका रीज़न है, नहीं जाते, छोड़ के क्यों नहीं जाते?
मतलब लोग छोड़ के नहीं जाते थे
आपको अपनी लाइफ में जो आपके पास ज़्यादा होता है वो देना पड़ता है। टाइम, प्यार, मोहब्बत, रिस्पेक्ट, पैसा। सिर्फ पैसा देने से कुछ नहीं होता। उतना अच्छा आपके कंपनी के अंदर एनवायरनमेंट होना चाहिए, कंड्यूसिव, पॉजिटिव, उनको लगे कुछ हो रहा है, उनका पार्टिसिपेशन है, उनका कंट्रीब्यूशन है। जब तक वो कंट्रीब्यूशन उनको नहीं लगेगा कुछ नहीं होगा। सिर्फ पैसे से कुछ नहीं होता,
क्योंकि लोग सिर्फ हाथ और दिमाग से काम नहीं करते, दिल से काम करते।
दिल से काम करते हैं। जो भी आदमी हमारी कंपनी में आता है और फॉर एग्जांपल कोई भी आता है तो मैं पूछता हूँ तुम क्या करोगे अच्छा आगे। फॉर एग्जांपल एचआर हेड आए, फॉर एग्जांपल कोई स्ट्रैटेजी हेड आया अभी रिसेंटली, तो मैंने उनसे पूछता हूँ क्या करोगे आप, तो he will start counting is, ये मैं करूँगा, ये स्ट्रेटजी लाऊंगा, वो स्ट्रेटजी लाऊंगा, ये वाला काम करूँगा। तो मैं क्या बोलता हूँ, तीन महीने तक आपने कुछ नहीं करना, आपने लोगों से दोस्ती करनी है, कुछ नहीं मत करना बिल्कुल भी। आप अपनी एडवाइजेज, अपना ज्ञान किसी को मत देना। आ, किससे सीखते हो, किसकी सुनते हो, जिसको पसंद करते हो, जिससे मोहब्बत करते हो। दोस्ती तो है नहीं, तो आपकी कौन सुनेगा?
हम्म।
जो दिमाग का पे जो रास्ता है ना, दिल से जाता है। अगर if you like somebody, you love somebody, मेरा पता लाइफ में मानना क्या है, प्यार हमेशा जीतेगा दिमाग के ऊपर, दिल की जीत हमेशा होगी, दिल हमेशा जीतेगा दिमाग के ऊपर। कभी भी देख लीजिए आप, प्यार में, मोहब्बत में, बिजनेस में, कहीं पर भी। Two guys are there, one is giving you something at say hundred rupees, second is giving you one hundred one rupees और टू रुपीज़। वो तुम्हारा दोस्त है, उसको दे दो यार, क्या फ़र्क पड़ता है, दो रुपये का तो फ़र्क है। Because you trust, trust बहुत बड़ी चीज़ है, लोगों का ट्रस्ट जीतना बहुत ज़रूरी है। लीडरशिप के अंदर commitment most important, most important है कि आपने, मैंने आपको कमिटमेंट किया, ये होगा तो होगा, कुछ भी हो जाए।
हम्म।
That's very very important.
जब मेरी एज के थे आप क्या कर रहे थे? तीस साल के,
उस मैंने जब मैं उन्नीस साल का था, मैं इस प्रोफेशन में आया, तो मेरे भाई ने मुझे दो शर्तों पे बोला कि आप इस प्रोफेशन में आइए, आपको तीस दिन काम करना है महीने में, कोई छुट्टी नहीं, संडे को भी।
मतलब संडे को भी।
तो <laughs> मैंने नेगोशिएट किया ट्वेंटी एट डेज काम करूँगा। सेकंड कंडीशन क्या थी कंपनी में काम करने की, साढ़े आठ बजे के बाद घर पे नज़र मत आना और दस बजे से पहले वापस मत आना। नौ साल लगातार तीन सौ पैंसठ दिन मैंने ऐसे काम किया। आपकी उम्र में शादी होने के बाद कैसे काम किया? I was married at twenty six years of my age. Eighteen days out of my home town, travelling, going in every city, nook and corner, bag लेके जाना। कंपनी को कैसे इंट्रोड्यूस करोगे आप, कैसे लेके जाओगे हर एक स्टेट के अंदर, कैसे आप क्रिएट करोगे network? You go to every every place, छोटे से छोटा शहर, बड़े से बड़ा शहर, उसमें गया बहुत लंबे साल तक। उस उम्र में मैं ये करता था, कुछ नहीं करता था, सिर्फ काम करता था।
एक जेंजी सवाल पूछना है, जेंजी जानते हो आप?
पूछो। हाँ हाँ जानता हूँ।
ओके, आपकी मेंटल हेल्थ कैसी थी तब?
<laughs> दिखता ही नहीं था कुछ भी। I was very happy, फुर्र एग्जीक्यूशन, चार्ज्ड अप।
फुर्र काम कर। हम्म।
और होता कैसे है कि आपको success after time and again keep getting success, उसका जो एक एड्रेनलिन है, जोश है ना, उसका एंथू है, वो कमाल का होता है। uh, बहुत ही पैशन आज भी है।
कुछ नज़र नहीं आता था। लोग लग, बोलता आपने बड़ी मेहनत करी, मुझे तो लगा नहीं कभी, मज़ा आ रहा था।
मज़ा आ रहा था।
जब मज़ा आता है ना तभी काम होता है।
इस स्केल का काम होता है। मतलब अगर आपको कुछ उखाड़ना है ज़िंदगी में तो पहले मज़े करो।
आ, मज़े का मतलब आप जिस काम के अंदर हैं, if you get a right work and you start enjoying it, हम बोलते हैं ना हार्ड वर्क, मैं बोलता हूँ heart work, H E A R T, दिल से काम, हार्ट से कुछ नहीं होता।
जी जी। हम्म।
धक्का मार के आपको बाहर निकाल दें, कुछ नहीं होगा। But once you start loving your job, उसका मज़ा अलग है।
ओके। आम जनता को Pharma Industry के बारे में क्यों जानना चाहिए? क्योंकि बहुत सारे लोग ना Podcast इस नज़रिए से देखते हैं कि यार मुझे क्या मिलेगा इस Podcast में से, तो आप क्या कहना चाहोगे उन लोगों को?
आ, दवाई के बारे में जानने का रीज़न बेसिकली क्या है कि आप जो दवाई खा रहे हैं वो कितनी अच्छी है, उसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, आ, आपको ओवर मेडिकेशन तो नहीं कर रहे, आपको डॉक्टर की सलाह से लेना चाहिए दवाई को। आ, और ऐसा मोस्ट इम्पॉर्टेंट मानते हैं कि हिंदुस्तान में आज भी मिथ है कि जो लाइफस्टाइल डिजीज़ ड्रग्स होती हैं, जैसे डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, उसको आज भी लोग ऐसा मानते हैं कि मैंने थोड़े दिन खा ली, छोड़ दी, मैं ठीक हो गया, या मेरे को तो मैं तो सिर्फ अपनी डाइट को ठीक करके आ, ठीक हो जाऊंगा। दवाई खानी बहुत ज़रूरी है, दवाई खाने से आपकी कोई परेशानी नहीं होगी। आ, कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं बट वो बहुत ही मिनिमल है। आज की दवाई बहुत सेफ है।
मैं एक डॉक्टर फैमिली से हूँ जहाँ दवाइयों पर बहुत ज़्यादा फोकस दिया जाता है, आ, पर मेरा खुद का पैशन फिटनेस और हेल्थ है।
हम्म।
तो जब मैंने फिटनेस और हेल्थ अपनाया अपनी लाइफ में, मैं भी यही मेंटालिटी में था कि यार नहीं मैं दवाई नहीं लूँगा, but that's not how the human body works. Science का भी प्रोग्रेस हुआ है और ये मेरी फैमिली ने मुझे समझाया कि ये दोनों चीज़ें साथ में करो। मतलब अगर बीमार पड़ गए हो तो दवाई लो, सप्लीमेंट्स लो रेगुलरली, पर उसके साथ साथ हेल्थ फिटनेस पर भी फोकस करो। I think ये बहुत सारे भारतीय नहीं जानते, पर बहुत सारे भारतीय आजकल इम्यूनिटी को लेकर, स्पेशली लॉकडाउन के बाद इम्यूनिटी को लेकर, जनरल हेल्थ को लेकर, सप्लीमेंटेशन को लेकर, फिटनेस लेवल्स को लेकर बहुत ज़्यादा नर्डी बन चुके हैं। लोगों को ऐसे Podcast एक्चुअली अच्छे लगने लगे हैं थोड़े बहुत हेल्थ ओरिएंटेड।
हम्म।
क्या आपने नोटिस किया है ओवर टाइम कि अभी तीस साल से आप Pharma Industry में काम कर,
ज़्यादा उससे भी
पैंतीस, वाओ, मतलब एटी एट इश,
पैंतीस साल से, एटी फोर एट इश।
वाह। <laughs> ऑलमोस्ट चालीस साल।
हाँ जी।
YouTube की वजह से, trs की वजह से हमें डेटा मिल जाता है, डेटा की वजह से हमें पता चलता है कि हाँ तीन महीने बाद ऐसा कंटेंट चलेगा, छः महीने बाद ऐसा कंटेंट चलेगा, बर्ड्स आई व्यू मिल जाता है। मैंने सिर्फ आठ सालों के लिए YouTube में काम किया। चालीस सालों में आपने क्या जाना है हमारे देश के बारे में? क्योंकि मैंने सिर्फ आठ सालों में काफ़ी कुछ जान लिया, बट I can't imagine कि आपने क्या जाना है चालीस सालों में। देश कैसे इवॉल्व हुआ है और देश कहाँ जा रहा है हेल्थ और Pharma Industry को लेकर।
कैसे इवॉल्व हुआ है कि हम पीसीओ से आए हैं, फ़ोन नहीं थे हमारे पास, कम्युनिकेशन नहीं था, रोड्स नहीं थी। आ, मैंने ट्रैवल किया है लखनऊ से और फैज़ाबाद में बस के अंदर पाँच घंटे सीट नहीं मिलती थी, अपनी अटैची पर बैठकर आ, ट्रेन के लिए वेट किया है बारह घंटे, एयर एरोप्लेन्स नहीं थे, रोड्स वर वेरी बैड, दवाई अवेलेबल नहीं थी, आ, बच्चे बच्चे मर जाते थे मलेरिया से, डायरिया से, वॉमिटिंग से, डॉक्टर्स की बहुत बड़ी कमी थी। पास्ट हमारा बेसिकली क्या है कि हम ऐसी कंट्री थे जिसमें हर चीज़ की स्केर्सिटी थी और उस कमी की वजह से सब कुछ जो था, who was the king, who was the maker, जो बनाता था वो मेकर, वो किंग था। In the sense factory owners were king, consumer was nothing. Nineties onward slowly and gradually जैसे जैसे इकॉनमी ओपन हुई, कंपटीशन आया, तो अमेरिकन कंपनीज आए, इंडियन कंपनी, जब बाहर से कंपनीज आती हैं तो इंडियन कंपनीज भी ओपन हो जाती हैं, प्लस बहुत सारी जो लाइसेंसेस इंडियन कंपनीज को नहीं मिलने थे वो मिलने शुरू हो जाते हैं।
मतलब अमेरिकन कंपनीज आई जो जो
और जब थोड़ा सा पैसा आता है, जब गवर्नमेंट लाइसेंस राज ख़त्म करती है, हर चीज़ के अंदर से जो red tape slowly and gradually चला जाता है, तो इसको हम बोलते हैं ओपनिंग अप। नाइन्टीज़ में जब मिस्टर हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरसिम्हा राव थे और फाइनेंस मिनिस्टर मिस्टर मनमोहन सिंह थे उस टाइम, जब ये ओपन अप हुआ था तब ये हमें पता चला था कि क्या होता है। अदरवाइज़ आप याद कीजिए किसी ने अगर somebody has gone to Kathmandu तो वो क्या लेके आता था, टिन के आ, उसके कोक के टिन, कि कोक भी नहीं मिलती थी, शैम्पू लेके आता था। तो वो एक डिफरेंट ईरा था, डिफरेंट, टोटली डिफरेंट था। आज की डेट में डिफरेंट है। और आज की डेट में कंज्यूमर is very evolve, सबको सब कुछ पता है। YouTube की वजह से चीज़ें बहुत ज़्यादा आज की डेट में चेंज हो गई हैं।
उस ज़माने में आप किसी को कुछ भी बोल दीजिए, नॉलेज नहीं थी, डेटा बैंक कहीं पर नहीं था। आज को आप open a Google and you can come to know क्या सही है, क्या प्राइस है, क्या क्वालिटी है, इसका ट्रैक रिकॉर्ड क्या है। Things are very very evolve, very very different now.
दवाई का भी ट्रैक रिकॉर्ड रहता है,
हाँ जी, क्यों नहीं रहता, बिल्कुल रहता है।
बट कैसे ट्रैक करता है?
डेटा बैंक कहीं ना कहीं तो रहता ही है इसका। माना आज की डेट में दवाई का डेटा बैंक अब क्रिएट होना शुरू हुआ है। मतलब अगर आप फॉर एग्जांपल दवाई के बारे में बात करते हैं तो आ, कौन सी कंपनी की दवाई कब से थी, अगर आप पेशेंट की बात करते हैं तो वो डेटा बैंक बनना अब शुरू हुआ है। दवाई का डेटा बैंक तो शुरू से था कि आप कहाँ से कहाँ आए हैं आप लोग।
कंटिन्यू कीजिए सर स्टोरी को। टू थाउजेंड्स और टू थाउजेंड टेन्स में क्या हुआ? मतलब आपने टू थाउजेंड ट्वेंटीज़ की बात करी है, मैं ये मानता हूँ कि लॉकडाउन के बाद लोग बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो गए। घर पे बैठे हुए थे, जियो था हाथ में, YouTube था हाथ में, trs था हाथ में, और <laughs> आ, उसकी वजह से लोगों ने बहुत कुछ सीखा। I am sure आपने भी एक सिमिलर चैलेंज फेस किया होगा जो आप कह रहे हो कि कंज्यूमर बहुत ज़्यादा स्मार्ट बन चुका है, बट टू थाउजेंड और टू थाउजेंड टेन्स में भी यही था।
2000 और 2010 के अंदर भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ गया है। जैसे जैसे जब कंपटीशन स्टार्ट होता है, जैसे जैसे फॉर एग्जांपल पास में देखिए तो हर चीज़ में एक गैप था। गैप का मतलब आप बोलते हैं जब एक मलेरिया से बच्चा मर जाता है, डायरिया से बच्चा मर जाता है, इसका मतलब क्या हुआ? डॉक्टर्स नहीं थे। इसका मतलब क्या हुआ? दवाई नहीं थी या महंगी थी या वो परचेजिंग पावर नहीं थी। एक्सेसिबिलिटी से बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है ना कि अगर दवाई अवेलेबल है, उसका प्राइस सस्ता है और पेशेंट डॉक्टर्स भी हैं और एक अवेयरनेस है कि इस चीज़ को खाने से ठीक हो जाएगा। और आज की डेट में जैसे जैसे टाइम बीतता चला जाएगा वैसे वैसे लोगों की नॉलेज बढ़ गई, डॉक्टर्स बहुत सारे आ गए, मेडिकल फैसिलिटीज़ बढ़ गई, प्राइस के डॉक्टर इसके Medicine के प्राइस बहुत कम हुए हैं। पिछले mankind फेमस किस बात के लिए है? आ, क्यों mankind को इतनी सक्सेस मिली? उसका रीज़न है, सिर्फ ये छोटे शहर में लॉन्च करने से नहीं हुआ, छोटे शहर में छोटे <laughs> प्राइस पे लॉन्च किया, because आपको उसका इको सिस्टम देखना पड़ता है कि वहाँ पर कैसे आ, लोग हैं, वो कौन सी दवाई अफोर्ड कर सकते हैं, कितने प्राइस की होगी, आपको किन डॉक्टर्स के पास जाना है, जो डॉक्टर्स के पास पेशेंट आता है उसकी जेब में कितने पैसे होते हैं, सौ रुपये होते हैं, तो कितने पैसे वो फीस में देगा, कितने पैसे वो दवाई में देगा। This is how this evolution has happened. क्या सबसे बड़ा चेंज आया है आज की डेट में? आ, पहले हमारी डिजीज़ेस इंडिया के अंदर थी कम्युनिकेबल, कि मतलब एक आदमी से दूसरे को हो गई, इन्फेक्शियस इन्फेक्शंस थे। आज की जो सबसे बड़ी मैनेंस है वो है lifestyle diseases, heart disease, diabetes,
Heart disease, diabetes.
हवा की, रेस्पिरेटरी। किसी ज़माने में पानी गंदा था, अब पानी की बॉटल से पीते हैं, आज हवा गंदी है। तो ये एक बहुत बड़ा फ़र्क आ गया। दूसरा, eating style, fast lifestyle, sedentary lifestyle. जब आप बोलते हैं कि मैं जिम जाऊंगा, बट वही आदमी अपनी एक शॉप से दूसरी शॉप के अंदर गाड़ी से जाता है, वो दस आ, मीटर भी नहीं चलता, वो लिफ्ट यूज़ करता है, वो स्टेयर्स यूज़ नहीं करता, और वो बोलता है कि मुझे टाइम चाहिए।
जी।
कैसे पॉसिबल है? आपकी ईटिंग हैबिट्स ख़राब हो गई, या अगर आप विलेजेस के अंदर देंगे देखेंगे या यहाँ देखेंगे, ईटिंग हैबिट्स बहुत ख़राब हो गई, मेहनत करनी कम हो गई, आ, और जब आप खाली बैठते हैं तो सोचते बहुत हैं, टेंशनें बढ़ गई, एस्पिरेशंस आर वेरी हाई, बहुत हैं, लेकिन उन एस्पिरेशंस को करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, वो कम है। तो इसलिए mental diseases are at its peak.
उनके लिए भी दवाइयाँ बनती हैं, anti anxiety pills.
Anti anxiety, anti depressant, all sort of things are there, counselling होती है, all sort of things are there. But कमरे में सबसे ज़्यादा एंग्जाइटी कब होती है? जब आप लोगों से नहीं मिलते, अकेले रहते हैं, दोस्तों से नहीं मिलते, सोशलाइजिंग नहीं करते, आप सब कुछ ऑनलाइन करते हैं। Number one cause of these all these problems, sitting at home, अपने वर्चुअल वर्ल्ड में हैं आप, उसी में ही खुश हैं।
Okay, I tell you एक और एक और एंगल है। अब मीम्स कंज्यूम करते हो Instagram पर, I am sure आप कंज्यूम करते हो। यंग लोगों के दिमाग अब मीम कल्चर से डिटर्मिन होते हैं, ठीक है?
हम्म हम्म।
मीम कल्चर का एक बहुत बड़ा हिस्सा है कंस्पिरेसी थियरीज, इल्यूमिनाटी। ऐसे शब्द सुने आपने कि कहते हैं कि दुनिया भर बहुत अमीर लोग हैं जो सीक्रेट में रहते हैं और दुनिया को कंट्रोल करते हैं। जितने भी वॉर्स आप देखते हो, जितने भी बड़े गवर्नमेंट पॉलिसीज आप देखते हो, एक्चुअली इल्यूमिनाटी से निकल के आ रहे हैं। तो एक कंस्पिरेसी थियरी है Pharma Industry को लेकर कि आ, मैं ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये जनरल यूथ नैरेटिव है, ठीक है, maybe because of a lack of information. आप हमारे पहले फार्मा podcast हो तो सोचो कितनी ज़्यादा लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन है, पाँच सौ podcast से ज़्यादा किए हुए हैं। तो मैं आपसे पूछूंगा, is it true कि अगर लोग ज़्यादा बीमार पड़े तो आपको प्रॉफिट्स मिलेंगे? क्योंकि यूथ Pharma Industry को इस नज़रिए से देखते हैं कि ये लोगों को तो अमीर बनना है, इन ये लोग तो चाहते हैं कि हम बीमार रहें। But I don't think that's the case, क्योंकि बीमारी ह्यूमन बींग्स की एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम रही है, not just now but जब से ह्यूमन बींग्स थे तब से बीमारियां थी। अभी बस बीमार बीमारियों का एक सोल्यूशन मिल गया। और ये मैं डेफिनेटली एक डॉक्टर फैमिली से होने के पर्सपेक्टिव से कह रहा हूँ कि बीमारियां बहुत एक ह्यूमन लाइफ का एक पार्ट होती है। I feel कि आपकी इंडस्ट्री सॉल्व कर रही है इन प्रॉब्लम्स को, और पचास, सौ, 200 साल बाद भी बीमारियां होंगी, शायद नई बीमारियां होंगी, तभी भी ऐसे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते रहोगे। बट आप इस प्रेजेंट के meme culture oriented, Illuminati oriented scenario को एड्रेस करना चाहोगे?
अगर आप एज ए होल सोचो इस बात को, हम सब लोग किसी ना किसी चीज़ को ब्लेम जरूर करते हैं।
जी,
फॉर एग्जाम्पल, आज की जो बीमारी है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रिवलेंस है, राइज है, वो कौन सी है? लाइफ स्टाइल डिजीज, राइट? किस तरह की आप लाइफ जी रहे हैं, किस तरह का खाना खा रहे हैं, किस तरह की आप हवा के अंदर हैं, किस तरह की आप सोच रखते हैं, उसमें फार्मा कंपनी का कोई भी कंट्रोल नहीं है। अगर आप कोक पीते हैं, बर्गर खाते हैं, पिज़्ज़ा खाते हैं, हेल्दी नहीं खाते, ग्रीन नहीं खाते, टाइम पर नहीं खाते, टाइम पर नहीं सोते, उसमें Pharma Industry कहीं से भी कहीं नहीं आ सकती। रादर फॉर एग्जांपल, अगर आप इम्यूनिटी की बात करते हैं या वाइटमिन्स की बात करते हैं तो बहुत फार्मा कंपनीज प्रमोट करती हैं इस बात को कि आप वाइटमिन्स खाइए, आप विटामिन डी खाइए। एग्जाम्पल, हिंदुस्तान के अंदर ऑलमोस्ट, मैं अगर गलत नहीं हूँ तो 60-70% people have deficiency of vitamin D. आप सोचिए, धूप में ही नहीं निकलते, आ, उसके बाद सनस्क्रीन लगा लेते हैं, राइट? तो होना ही है। तो somebody will have to give them some kind of a solution. आ, उसको आप किस, आपके, आपके डिफरेंट वेंटेज पॉइंट है, आपका पर्सपेक्टिव डिफरेंट है। हमारा पर्सपेक्टिव क्या है कि हम ऐसी दवाई दें जो पेशेंट्स को ठीक करें, वो सेफ हों, वो बेस्ट क्वालिटी की हों, वो मोस्ट अफोर्डेबल प्राइसेस में हो। आ, जो लेने वाला कंज्यूमर है, he should be delighted, he should feel happy. That's a, मतलब that's a kind of marketing. I mean marketing यही तो है।
आपने पेटेंट्स के बारे में बात किया, ये एक्चुअली बहुत ज़रूरी बिजनेस लेसन है हर इंसान के लिए कि पेटेंट्स होते क्या हैं। I feel कि आपकी इंडस्ट्री भी पेटेंट्स, पेटेंट्स बहुत ज़रूरी है आपकी इंडस्ट्री में।
पेटेंट तब होता है जब आप किसी चीज़ को इन्वेंट करते हैं।
एक 10 साल के बच्चे को समझा दीजिए कि पेटेंट्स होते क्या हैं।
आ, आपने कोई चीज़ पहली बार दुनिया में बनाई, फर्स्ट टाइम बनाई, और आपको उस, जब आपने बनाई तो आपको उसकी एक एप्लीकेशन देनी पड़ेगी पेटेंट ऑफिस के अंदर, जिसके अंदर आपने कैसे बनाई, उसका प्रोसेस क्या है, वो क्या प्रोडक्ट है। बट उसको उस चीज़ तक पहुंचने के लिए बहुत सारे रेगुलेटरी हर्डल्स को पास करना पड़ेगा। Once it passes that, then you go for it and then you get a kind of a window of certain period, पंद्रह साल तक का होता है कि आपको कोई बैकवर्ड इंटीग्रेट करके कॉपी नहीं मार सकता।
मतलब अगर आपने एक टेक्नोलॉजी बनाई तो कोई उसे कॉपी नहीं कर सकता।
तो एक प्रोसेस का भी पेटेंट होता है, एक प्रोडक्ट का भी पेटेंट होता है। आप किस रास्ते से गए, कौन-कौन से स्टेप्स लिए, वो वहाँ प्रोडक्ट पहुँची।
ये मेरा पेटेंट है। अब आपने दूसरे रास्ते से लेके बना ली तो आपका अलग हो गया कहानी।
ये हुआ है मतलब आपकी जर्नी में भी आपकी कंपनी ने कोई टेक्नोलॉजी बनाई है?
आ, नहीं, अब तक अब तक नहीं, because uh, हमारी mankind के अंदर हमारे पास आर एन डी में सिर्फ एक ही uh, एक अचीवमेंट है, बिगेस्ट अचीवमेंट, कि हमने एक हार्मोन को क्रैक किया है जिसको बोलते हैं डाइड्रोजेस्ट्रॉन, जो काम आता है थ्रेटेंड अबॉर्शंस के अंदर, मिसकैरेज हो जाते हैं लेडीज़ के अंदर।
ओके,
तो ये एक पेटेंट था एबट के पास, जो एक इंटरनेशनल कंपनी है। वो पेटेंट एक्सपायर हो गया और एक्सपायर होने के बाद भी बहुत सारी कंट्रीज़, बहुत सारे साइंटिस्ट उसको तब भी क्रैक नहीं कर पाए। तो हमें नौ साल लगे, नाइन लॉन्ग ईयर्स, अपनी आर एन डी स्टार्ट करने के बाद, और हमने उसको चार साल पहले क्रैक किया। That's the first thing we did, that's our achievement in our R and D. अब उसके बाद आप एक बार आप एक जर्नी स्टार्ट करते हो तो आपको लगता है कि नहीं तो आप कर सकते हो, because once you crack a product and that naturally उसकी बहुत बड़ी डिमांड है, एक्सपोर्ट में अच्छा हो जाता है, इंडिया में बहुत अच्छा बिक जाता है वो आपका, then you have some kind of, I mean no competition, only one one competitor is there, तो आपकी खट से you find huge sales from that. तो आपको लगता है कि नहीं आप और भी काम करें। So now we are on a journey for number of new chemical entities बोलते हैं उसको।
बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन है। Um, फिर से रूड सवाल पूछूंगा कि मैं सीखने की कोशिश कर रहा हूँ, प्लीज़ don't mind sir.
हाँ जी,
क्या आपके इंडस्ट्री में अगर आपको ज़्यादा ग्रोथ चाहिए फाइनेंशियली तो is it a key factor like discovering patents, discovering new medical technologies, एक बहुत बड़ा की फैक्टर होता है
बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास कोई प्रोडक्ट आपने क्रैक कर लें और वो क्रैक करने के बाद जब आप उसको मार्केट में लाते हैं और वो सक्सेसफुल होना भी बहुत ज़रूरी है।
और अलग अलग फैक्टर्स होते हैं।
अलग अलग फैक्टर्स होते हैं।
ओके,
आ, आपका बड़ा अच्छा प्रोडक्ट है लेकिन डॉक्टर्स को पसंद नहीं आया, पेशेंट्स पर रिस्पॉन्ड नहीं करा, तो क्या होगा, वो बेकार गया आपका।
और पैकेजिंग का भी रोल रहता है, ब्रांड स्पॉन्सर्स का भी रोल रहता है।
आ, उसके अंदर सब कुछ फ़र्क पड़ता है। मार्केटिंग में जब आप देखते हैं, मार्केटिंग जो है वो स्टार्ट आर एन डी से होती है। आ, मेरे को क्या ख़ास बात चाहिए, वो फार्मूलेशंस में वो दे पाते हैं, वो पैकेजिंग में हो पाती है। मार्केटिंग ऐसी है कि you are making a promise to your consumer. मैंने आपको प्रॉमिस किया और आपने वो चीज़ ली। If I over deliver you you feel I am very happy. If you under deliver you feel बेकार है।
और ये स्टार्ट वहीं से होती है कि आपके क्या यूनिक सेलिंग पॉइंट हैं, क्या खास बात है। रैंडम कोई आप स्लोगन लाकर, कोई जर्गन लाकर मार्केटिंग नहीं कर सकते। This will never stand on its feet. Substance तो होना चाहिए ना उसका।
Okay. किसी भी फार्मा कंपनी में आर एन डी डिपार्टमेंट बहुत की है, I am assuming, correct उसे?
बहुत की है और इसमें बहुत पैसे लगते हैं और बड़ी कंपनी होने के बाद ही आप आर एन डी की तरफ जा सकते हैं। लेकिन आर एन डी को हम कभी-कभी ऐसे ही देखते हैं कि उसका काम सिर्फ एक नए मॉलिक्यूल को बनाना है फर्स्ट टाइम, ऐसा नहीं है।
फिर
एग्जाम्पल, आर एन डी के बहुत सारे काम होते हैं। कोई टैबलेट बहुत बड़ी है, सॉल्व करने में दिक्कत आती है, एग्जाम्पल उसको छोटा कर सकते हैं तो वो आर एन डी में होगा। टेस्ट बहुत ख़राब है, बहुत कड़वी है, उसको मीठा कर सकते हैं। उसकी डोजेस बहुत ज़्यादा हैं, तीन बार खानी है, एक बार कर सकते हैं, तो आर एन डी में जाना है। अगर वो टैबलेट को आपने सबलिंगुअल करना है कि ज़बान के नीचे रखा, खट से वो एब्जॉर्ब हो गई, वो चले गई, तो वो आर एन डी में होगा। तो बहुत सारे काम आर एन डी में होते हैं, सिर्फ नई प्रोडक्ट्स के अलावा भी। तो आर एन डी का रोल ये होता है।
R and D departments are run by scientist.
Absolutely scientist.
जो आपके सबसे टॉप साइंटिस्ट है उनकी तनख्वाह क्या है?
बहुत टॉप सीक्रेट है ये, क्योंकि ये R and D is all about secrets.
<laughs> ओके, फेयर।
I mean we have around four hundred plus scientist.
Wow, आपके पेरोल पे?
हाँ जी,
वाओ, ओके। रिक्रूट कैसे करते हो?
जैसे बाकी लोग करते हैं, because scientist भी साइंटिस्ट साइंटिस्ट को ढूंढता है। जैसे फॉर एग्जांपल, जब आप कोई भी डिपार्टमेंट स्टार्ट करते हो तो सबसे पहले किसको चूज़ करते हो? जो उसको रन करेगा। And we are quite good in choosing right people. हमारी एक्सपर्टाइज साइंस में नहीं है, हमारी एक्सपर्टाइज मैन्युफैक्चरिंग में नहीं है, फाइनेंस में नहीं है, हमारी एक्सपर्टाइज है लोगों में।
हम्म, क्या देखते हो आप एक साइंटिस्ट में अगर आप किसी को रिक्रूट करो, may be a top position?
कोई भी आदमी है, साइंटिस्ट है, मार्केटियर है, फाइनेंस है, सबसे पहले तो आपके अंदर कितना, पहली चीज़ हंगर है, पैशन है, आपको बात करने से लगता है पता। दूसरा, आपका ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, आपने किस किस कंपनी में काम किया है, किस किस पोजीशन पे काम किया है। आ, आज के टाइम पर jumping jobs is very very prevalent. गलत है for the sake of designation. Substance नहीं है। New, everybody is running behind designations, everyone.
Scientist
सभी होता है। तो हम क्या देखते हैं कि किसके अंदर वो जो हेड है ना, जैसा हेड होगा वैसी टीम होगी। So we have amazing head, is amazing amazing kind of a head who is running this uh, R&D in a very very nice manner.
उसके साथ चिल किया आपने कभी?
गप्पे मारी हैं। चिल का मतलब क्या होता है? फिलॉसफी के बारे में बात करते हैं, हेल्थ के बारे में बात करते हैं, ब्रह्मांड के बारे में बात करते हैं। Is a different kind of a guy.
Scientist ऐसे ही होते हैं, ये मैंने देखा शो पर भी। They like talking about crazy things. Okay, भारतीय साइंटिस्ट को लेकर कुछ सवाल पूछने मुझे।
पूछिए।
क्या आपके कंपनी में सिर्फ भारतीय scientist? I don't think so, I am sure थोड़े इंटरनेशनल तो होंगे।
ज़्यादातर भारतीय साइंटिस्ट हैं, हंड्रेड परसेंट भारतीय साइंटिस्ट हैं, क्योंकि भारत में साइंट प्रॉब्लम कहाँ पर आती है कि जो हमारे दिमाग में एक इमेज आती है जो हमने सुनी है, देखिए हम we have been filled with information and visual medium, ऐसा होता है।
जी जी, मतलब ये मैं क्यों कह रहा हूँ, मैंने इंजीनियरिंग करी है भारत में, नॉर्मल इंजीनियरिंग कॉलेज, कुछ खास नहीं था मेरा कॉलेज, बहुत कुछ सीखा वहाँ, लाइफ के बारे में सीखा वगैरह, पर इंजीनियरिंग नहीं सीखी। <laughs> और मेरे जितने भी दोस्त हैं जो अमेरिका गए, आ, कुछ कुछ लोगों को अच्छा लग रहा है, कुछ कुछ लोग पछता रहे हैं, पर हर किसी ने वहाँ इंजीनियरिंग सीख ली, असली इंजीनियरिंग सीख ली। ये मैं किसी को भी ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, एक्चुअली मैं हमारे एजुकेशन सिस्टम को थोड़ा सा ब्लेम कर रहा हूँ। <laughs> पर आ, मैं ये जानना चाहता हूँ कि जो भारतीय साइंटिस्ट होते हैं, क्या उन्हें हमारे एजुकेशन सिस्टम में अच्छी साइंटिफिक एजुकेशन मिलती है, या जब वो आपके कंपनीज में काम करना स्टार्ट करते हैं क्या तब उनकी एजुकेशन स्टार्ट होती है?
हाँ, मैं आपकी बात से स्टार्ट करता हूँ।
श्योर।
हम सब जब अपने बच्चों को उसके लिए बच्चे को स्कूल चूज़ करते हैं तो बोलते हैं यार कि ना एप्लीकेशन बेस्ड होना चाहिए, वो प्रैक्टिकल टाइप होना चाहिए, थियोरेटिकल बुकिश टाइप नहीं होना चाहिए, because when you go over there you find that, right. तो मैंने किसी अपने दोस्त से सुना कि वो आ, अपने पूरे स्कूल को एक विलेज में ले गए, बच्चों को रात को ठहरवाया और फिर वापस ले गए। उसके बाद बच्चों को बोला now write a essay on village. कमाल का लिखा, राइट। ये एक सिंपल सी फिलॉसफी है। अब क्वेश्चन क्या आता है, हम लाइफ में बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, मैंने आपसे सीखी, किसी और से सीखी, क्या मैं उसको नेक्स्ट डे अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करता हूँ कि नहीं करता हूँ? ये एप्लीकेशन बेस्ड मेरी एजुकेशन है। जब साइंटिस्ट जहाँ पर एक रिसोर्सेज लिमिटेड होती हैं, वहाँ से किसी फार्मा कंपनी के अंदर आता है, जहाँ पर उसके पास इंफ्रास्ट्रक्चर है एक्सपेरिमेंट करने के लिए और कंपनी के पास रिस्क लेने की कैपेसिटी है, खर्च करने के लिए पैसा है, तो वो डेफिनेटली सीखता है। But everybody is of a different skill, हर एक आदमी का स्किल डिफरेंट होता है, उसके अकॉर्डिंगली ही चलता है वो। तो ये आ, ऐसा नहीं बोल सकते कि naturally infrastructure can play a role, but there is no substitute of soft power.
Soft power मतलब?
आदमी,
हम्म, मतलब जो इंसान का कैरेक्टर है।
इंसान का जो अपना दिमाग है उसका कोई भी सब्स्टिट्यूशन नहीं होता।
ये मुझे पोलाइटली कहना है, पर I don't know a polite way to say this, पर I feel कि आपकी दुनिया में ना बहुत सारे लोग चाटते हैं, लाइक बहुत <laughs> तो and you guys are too used to it. और ये मैंने हर अल्ट्रा एच एन आई के साथ देखा है कि their first instinct is okay, अब ये क्या मांगेंगे मेरे से। That got me thinking कि आ, आप लोगों की लाइफ कैसे होती है कि हर कोई, everyone's trying to serve you, everyone's trying to take something from you in some way. Is that correct to say?
उसको गलत नहीं मानना चाहिए। दुनिया ही ऐसी है, दुनिया ही ऐसी है, तो आपको तो इस बात को पहचानना चाहिए आ, कि क्या दे सकते हो उनको आप और क्या ले सकते हो उनसे आप।
हाँ, दुनिया ऐसी।
फॉर एग्जाम्पल, और जिसके पास दुनिया में, हम सबके पास कुछ ना, जिसके पास जो ज़्यादा होता है उसको देना पड़ेगा।
हम्म, <laughs>
आप कभी भी ऐसा नहीं बोल सकते कि इस पे मेरा ही राइट है। जब आपके पास टाइम ज़्यादा होगा तो टाइम दोगे, पैसा ज़्यादा होगा तो दोगे। आपके पास जो ज़्यादा है, you cannot से कि मैं सब कुछ ले लूँ, मेरे पास ही सब कुछ रहे, गलत है ये, टोटली गलत है।
उफ।
आपको देना पड़ेगा।
क्या लाइन थी वो? वो लाइन क्या थी जिसके पास उजाद
जो ज़्यादा होता है, जब भी कुछ ज़्यादा होता है आपको देना पड़ता है। मैंने पहले भी कहा कि जब mankind हमने स्टार्ट करी, हमारे पास प्यार, मोहब्बत, टाइम बहुत था लोगों के लिए, पैसा कम था, वो बहुत दिया, तो लोग साथ रहे। तो जैसे जैसे आपके पास जो जो चीज़ होती है तो आपको उसको देना पड़ता है, because life की जो फिलॉसफी है, गिविंग एक्चुअली is taking.
मतलब?
मैं आपको बहुत प्यार देता हूँ, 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 कहीं ना कहीं मेरे पे आएगा और मल्टीपल आएगा मेरे पास। This is what basically we have seen. And I give you one example. During Covid time सब घर में बैठे हुए थे and we were seeing what was basically happening.
और फिर आप देखते हो कि डॉक्टर्स कैसा काम कर रहे हैं, जहाँ पर रिलेटिव्स अपने मदर मतलब फा, फादर सब बेटे के पास नहीं, बेटा फादर के पास नहीं, रिलेटिव्स मिलने नहीं जाते थे, वहाँ पर डॉक्टर्स पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे थे। आप सोचिए पुलिसमैन, उसका काम तो नहीं है ना कि हॉस्पिटल से आ, लोगों को ले जाना, वो भी लगे हुए थे। Look at this nurses, look at the chemist, right. तो उस जब उस टाइम पर क्या हुआ कि हमारे घर पर डिबेट चल रही थी, we should do something, हमारे पास बहुत कुछ है, we should definitely give. तो जैसे स्टार्ट होता है कि let's go for twenty one crore rupees. My son said इतनी बड़ी कंपनी है, इतने ही दोगे, ज़्यादा दो। तो इतने में क्या एकदम न्यूज़ आई कि टीवी में कि Akshay Kumar hero donated fifty crore rupees. My son came to me, देखा उसने भी दे दिया, मैं कह रहा था ना पचास करोड़ दे दो, right. And we immediately went for it, we gave that. कभी कभी हम ऐसा बोलते हैं ना कि uh, जब आप कुछ दो, एक हाथ से दो तो दूसरे हाथ को नहीं चलना चाहिए पता। मैं मानता हूँ पता चलना चाहिए, it inspires other people. आप भी कीजिए। इसमें बड़ा फनी सा है कि then we thought let's do something for doctors. First it was Prime Minister Fund and other funds, oxygen cylinders, we give plenty of things. Emotion हो गया, एक इमोशनल थॉट था। और हमारी फैमिली में क्या है कि अगर इमोशन, दिल में कोई अच्छी नोबल आपके दिमाग में कोई बात आए, अनाउंस कर दो इमीडिएटली, एडवांटेज है उसका। दिमाग को टाइम ही मत दो कि वो लॉजिक्स बनाए कि क्या मिलेगा।
हम्म।
And then we thought of doing something for the doctors and nurses. तो हमने कैलकुलेशन किया कि पॉसिबिलिटीज़ हैं कि I mean the way doctors are dying and nurses are dying, these many doctors will die. So let's make a assumption and we start calculating. जैसे आप कैलकुलेटर खोलते हो अपने मोबाइल के ऊपर और कैलकुलेट किया, और कैलकुलेशन में एक ज़ीरो कम आ गया, तो हमने अनाउंस कर दिया कि हम जितने भी डॉक्टर्स हैं या पुलिस हैं या नर्सेज हैं या केमिस्ट हैं, जिसकी भी डेथ होगी, company will give certain amount. जितना कहा था उसका दस गुना होना था। So we end up giving around two hundred fifty crore rupees those time दे दिया without expectations. But I tell you honestly, we got so much of uh, appreciation for that. कोई उम्मीद नहीं थी, ऐसे ऐसे ही हो गया था बस। And something happened out of mistake only.
भगवान को मानते हो?
बहुत ज़्यादा।
ओके, thank you, क्योंकि now I go to a deeper layer. Social work के बारे में बहुत ज़्यादा सोचता हूँ क्योंकि मेरे बचपन के आइडल थे आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर। उनके बहुत मशहूर स्पीच है सिक्स रूल्स ऑफ सक्सेस। छठा रूल यही है कि when you can begin, you begin to give back to society. Society ने आपको बनाया, आप अभी सोसाइटी को हेल्प करो। तो ये मेरा एक बहुत कोर रूल रहा है बहुत टाइम से। पर मैंने ये नोटिस किया जब हमने एक्चुअली सोशल वर्क स्टार्ट किया beerbiceps के थ्रू, तब beerbiceps को मटीरियली बहुत ग्रोथ मिली। और इस पूरे फेज में मैं सोच रहा हूँ कि यार ये शायद एक यूनिवर्स का, I don't, it's not correct saying this, but शायद एक यूनिवर्स का हैक हो सकता है। जब आप दिल से सोशल वर्क करते हो तब भगवान आपके लिए सोशल वर्क करता है। क्या आपने नोटिस किया? ये थोड़ा एक कैपिटलिस्टिक थॉट है। एंड
नहीं नहीं नहीं, हंड्रेड परसेंट मानता हूँ इसको मैं। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल भी देता हूँ। For example, when you remember Bill Gates, how do you remember him? Somebody who created window और Melinda Gates Foundation, which gives you a good feeling. What makes him so great? Just remove that and he's another business tycoon. You add that, he becomes super human being as well. ये लाइफ का रूल है, आपको आप नए आपको देना ही चाहिए, देना ही पड़ेगा। गुरुद्वारे में जाते हैं ना तो आप वो बोलते हैं कि आप कर्म बोलते हैं, आप सफाई कीजिए, काम कीजिए। सरदारों के अंदर सबसे बड़ी खास बात क्या है कि कार सेवा बोलते हैं उसको, राइट? अगर आप घर पर अपने बच्चों को बोलें कि पोछा लगाएं, झाड़ू लगाएं, they will feel bad. Over there they do it with pride because humility उससे ही आती है। बिजनेस में ऐसा बोलते हैं कि uh, बड़े फैक्टर्स होते हैं सक्सेसफुल बनने के। एक उसमें होता है कि एम्पैथी एक वर्ड है, दूसरे के जूते में पैर डाल के देखो कैसे लगता है। तो उससे क्या हुआ, आपने क्या किया उसके लिए? कंपैशन तो होना चाहिए। We lost many people in Covid, Mankind के लोगों की डेथ हुई। Then we decide हम क्या करें। हमने डॉक्टर्स को दिया, thank you बोला, नर्सेस को बोला, या केमिस्ट को बोला, या पुलिस को बोला। पुलिस के लिए मेरे बड़े स्पेशल से रीजंस हैं, because something happened in my life and police was amazing, amazing. So I am always having super deepest gratitude for police people. तो वो एक आपकी लाइफ में कोई कभी कुछ करता है आपको याद रहता है, पता नहीं उसके थ्रू हमने करने की कोशिश करी।
कोविड में जब हमारे लोगों की डेथ हुई, सो we thought कि हम क्या करें। We end up, uh, बहुत सारे उस टाइम क्या होता है कि lot of virals were there that this company has done this, this company has done, ऐसे ऐसे करा। So we gave thirteen years of salary
13 years of salary to
those who lost life in Covid time. क्योंकि आपको uh, अगर आप कमिट, अगर आपको बोलते हैं कि वो हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं, मैनकाइंडियंस, उनको प्यार करते हैं आप, आ, तो आप कुछ करिए ना। जैसे फॉर एग्जांपल मेरी माँ ने मुझे एक बार बोला कि हम किसी की डेथ में गए, आ, आ, सब लोग गए, किसी की डेथ में क्या होता है, सीन कैसा होता है कि सब रिलेटिव्स आए, सब फ्रेंड्स आए, फ्रेंड्स एक दिन में चले गए, रिलेटिव्स तीन चार दिन के बाद चले गए। अब क्या हुआ, अब वो अकेली है, वो लेडी, वो mother, and she is totally insecured. So मेरी माँ ने बोला कि अगर सब लोगों ने इसको सौ सौ रुपये दिए होते तो some kind of a security would have been there. And in certain sect that's a habit, that's a basically culture कि जब भी जाते हैं तो they give a envelope कि उसमें कुछ पैसे होते हैं। So we believe that in Mankind कि आप सिर्फ uh, शब्दों से अपना दुख मत जाहिर कीजिए, पार्टिसिपेट इन that.
hmm
तो सर्टन ये कल्चर है mankind के अंदर, अगर किसी को परेशानी होगी एवरीबडी will contribute.
एक ह्यूमन लेवल पे एक मीनिंग भी आ जाती है काम में।
ह्यूमन लेवल पे एक बड़ी खुशी होती है। आ, आप कभी स्कूल के बारे में सोचिए, जब आपका बर्थडे होता है, मतलब I remember very well, तो उस दिन बच्चा जो है स्कूल वैसे भले जाने की मन ना करता हो, उस दिन जुड़ जाता है उसका, because he is not suppose to wear his uniform, अलग से कपड़े पहन के जाता है, टॉफ़ीज़ या केक लेके जाता है, सबको केक बांटता है, टॉफ़ी बांटता है। अब मेरा क्वेश्चन है, ज़्यादा मज़ा किसको आता है, बांटने वाले को कि खाने वाले को?
उफ उफ।
सोच के देखो।
<laughs>
जब देते हो ना, then you feel so so happy. ये बचपन में ही सीखा हमने, हम भूल जाते हैं, बड़े होते हैं और इट इस मेटलिस्टिक वर्ल्ड में आ जाते हैं, हर चीज़ को उसी पैमाने से जोड़ते हैं। Mankind के अंदर हम ने क्यों नहीं सोचते कमर्शियल पॉइंट से, क्यों नहीं बोला फिलॉसफी क्या है, हमें टारगेट नहीं रखने, let's focus on people, let's focus on their upliftment.
हाँ, ओके, अपलिफ्टमेंट के बारे में फार्मा पर्सपेक्टिव से फिर से बात, back to pharma.
Correct.
First of all love this conversation. ये रणवीर ने आपके साथ करी थी, अब beerbiceps थोड़ा सा बात करें। आ, फार्मा में आई थिंक कल ही हमने एक फाइनेंस एक्सपर्ट को होस्ट किया था, तो ही वाज टॉकिंग अबाउट जो देश का मिडिल क्लास है और लोअर मिडिल क्लास है। अगर आप इकोनॉमिक्स के पर्सपेक्टिव से देखें तो ये लोअर मिडिल क्लास अब ज़्यादा अमीर होने वाला है और मिडिल क्लास भी थोड़ा सा ज़्यादा अमीर होगा, पर लोअर मिडिल क्लास में मजबूती है और एस्पिरेशन है। बट हेल्थ पर्सपेक्टिव से इनके साथ क्या हो रहा है? क्या, क्योंकि जो आपने कहा कि जब mankind की शुरुआत हुई थी you were targeting small town India initially, am I right?
Correct.
तो स्मॉल टाउन इंडिया को लेकर अभी आपने बहुत कुछ सीखा, अब क्या हो रहा है स्मॉल टाउन इंडिया में हेल्थ पर्सपेक्टिव से, फार्मा पर्सपेक्टिव से?
दुनिया अब एक हो गई है ऑनेस्टली। कभी कभी हमें लगता है कि हमारे पास एक ना एक uh, पास का एक डेटा होता है जिसके हिसाब से उसी वेंटेज, उसी पर्सपेक्टिव से हम सबको देखते हैं। गांव होते हैं, गांव में ऐसे लोग होते हैं, उनको कुछ पता नहीं होता, वो थोड़े से अनपढ़ होते हैं, but now things are different. कौन से विलेज के अंदर आज की डेट में रोड नहीं है या इंटरनेट नहीं है आ, या लोगों के अंदर एस्पिरेशन नहीं है। आ, जब आपके पास इंफॉर्मेशन होती है ना, तो आपकी एस्पिरेशन बहुत बढ़ जाती है कि अगर वो कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता, राइट? और अपॉर्चुनिटीज़ सबको दिखनी शुरू हो जाती है। तो आज की डेट में मुझे लगता क्या है कि जो वो भारत का जो आदमी है ना, वो बहुत हंग्री है। And I give example of that. Look at how many medals this time Indian Asia team have won a lot. वो लोग कहाँ से आए हैं? Look at their background, they are very hungry और उनको आज की डेट में एक फेयर अपॉर्चुनिटी मिली है। वो कहाँ से गए हैं? सो, आज की डेट में people have become very careful कि वो क्या कर सकते हैं। अच्छा बुरा हर तरफ है कि जो केयरलेस हैं, जो गलत चीज़ों के अंदर हैं, वो वहाँ पर भी हैं, यहाँ पर भी हैं, लेकिन आप इसको डिवाइड कर देंगे वो सही नहीं है। बल्कि मुझे लगता है कि वहाँ हंगर ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा हंगर है। एंड that's one reason सब जो आपने बोला कि वहाँ पर प्रोग्रेस ज़्यादा होगी, डेफिनेटली होगी। स्कूल में अच्छी एजुकेशन और अच्छी मिल जाए तो और हो जाएगा।
हेल्थ वाइज क्या स्मॉल टाउन इंडिया ज़्यादा हेल्दी है?
नेचुरली बाई डिफ़ॉल्ट अच्छा है, हवा की वजह से, पानी की वजह से, लाइफस्टाइल की वजह से।
हवे की वजह से, पानी की वजह से।
आप जितना भी कंपेयर करें, ज़्यादा ज़मीन है वहाँ पर, यहाँ पर।
अंकित बैयनपुरिया मालूम है आपको?
हाँ, आपका सुना है मैंने वो।
हाँ, राम राम भाई सारे आने हैं। ओके ओके, मतलब वो एक बहुत अच्छे रिप्रेजेंटेशन है अ, भारत की, जिस तरह की उनकी मेंटालिटी है, संस्कृति से जुड़े हुए हैं, प्लस इतना ज़्यादा डिसिप्लिन है, इतना ज़्यादा फिटनेस कॉन्शियस है वो।
हाँ।
I don't think fitness का इतना बड़ा वेव आया है इंडिया में कभी जितना बड़ा अब है। और जाहिर सी बात है कि जहाँ फिटनेस का वेव होता है, एक हेल्थ का भी वेव होगा।
Tier two, tier three, tier four के बारे में बात कर रहा हूँ। वहाँ के लोग किस तरह की दवाई खरीदते हैं? जो आपने कहा कि लाइफस्टाइल डिजीज बढ़ रहे हैं टीयर वन में, टीयर टू में,
टीयर टू टीयर थ्री के अंदर आज भी जो बीमारी आम तौर पर होती हैं, कम्युनिकल डिजीज़ होती हैं, जिस इन्फेक्शन हो गया है, जो नॉर्मल डिजीज़ होती हैं, उस तरफ ज़्यादा है। आ, लेकिन अवेयरनेस लाइफस्टाइल डिजीज़ की तरफ भी हो रही है। बट अगर आप जर्नली पूछते हैं तो ज़्यादातर कम्युनिकेबल डिजीज़ के ऊपर ही ज़्यादा दवाई ली जाती है वहाँ पर।
मतलब जो बीस साल तीस साल पहले टीयर वन में था वो एक्चुअली अब वहाँ हो रहा है, ट्यूबरक्यूलोसिस।
हाँ जी, ट्यूबरक्लोसिस तो हिंदुस्तान में ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गई है।
ओके, फिर कौन सा,
माना डेंगू हो गया, माना इन्फेक्शंस हो गए, माना फीवर हो गया, ऑल सॉर्ट ऑफ जो कॉमन प्रॉब्लम्स होती हैं ये इसकी।
उनके लिए आप मार्केटिंग कैसे करते हो?
हर एक कोने में जहाँ पर भी डॉक्टर्स हैं वहाँ मेडिकल रैप्स हमारे मिलते हैं डॉक्टर्स को।
गॉट it.
और Mankind is a known kind of a company. कुछ साल पहले uh, मेरा बेटा मेरे पास आया, उसने बोला कि पापा हर एक आदमी बोलते हैं आपकी जो कंपनी है वो कॉन्डोम वाली कंपनी है, because Mankind को मैनफोर्स कॉन्डम से लोग मानते हैं। एंड then we thought कि इसकी इमेज चेंज करते हैं, and we took Mister Amitabh Bachchan as our brand ambassador, and that has really helped us a lot, a lot.
Um, actually मुझे कॉन्डम्स के बारे में बात करना है सौरभ, <laughs> काफ़ी ज़्यादा हॉट टॉपिक है, ऑनलाइन भी लोगों को जानना है। बहुत ऑब्वियस सा सवाल है, भारत में हर कोई कॉन्डम्स यूज़ करता है क्या सर?
बहुत कम लोग कम लोग यूज़ करते हैं, आ, लेकिन पहले के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा यूज़ होना शुरू हो गया है।
कम लोग यूज़ करते हैं ना, I would अज्यूम अवेयरनेस
अवेयरनेस की वजह से थोड़ा सा ग्लैमराइज कर दिया है कॉन्डम्स को
कॉन्डम्स को, ओके, मीडिया की वजह से।
मीडिया की वजह से। और आ, हमारी ब्रांड एम्बेसडर सनी लियोनी,
मेरी फ्रेंड है, शो पर आई थी।
हाँ, तो जब हमने उनको साइन किया तो उसके बाद हमारा एक ही एम था, we have always been contrarian, कि जो सब लोग कर रहे हैं वो नहीं करेंगे, राइट।
नहीं, हम्म,
हमने फ्लेवर्स लेके आ गए। आप नाम लीजिए कौन सा फ्लेवर है, चॉकलेट फ्लेवर, पान flavour, <laughs> strawberry flavour, all kind of flavours we brought, just to just उसका एक रीज़न एक और था, just to attract youth, because ultimately वहीं पर आपकी सबसे बड़ी मार्केट है, youth naturally.
श्रीखंड। कि यूथ मतलब pre marital sex,
Pre marital, after marriage, I mean why not, I mean you don't want a baby.
young, okay, kesar pista flavour.
<laughs>
Sorry, अभी अभी I don't know now if this following section will make it to the podcast, मैं फिर भी पूछूंगा। हम बहुत ज़्यादा सेक्सुअल हेल्थ रिलेटेड कंटेंट बनाते हैं, बहुत ऑनेस्टली कहो सर, क्योंकि आप मेरे सामने और इतनी ज़्यादा बात करी इसलिए मत कहो, बट जेन्युइनली बता दो और ब्रूटली बता दो ऑनेस्टली जो आपका बिजनेस ओपिनियन है बेस्ड ऑन that, क्योंकि एक्चुअली मैं भारत को जानने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी हमारे सेक्सुअल हेल्थ वीडियोस को बहुत सारे व्यूज़ मिलते हैं क्योंकि मैं एक भाई की तरह आकर समझाता हूँ कि भाई पहन ले, you know etcetera etcetera, और जोक्स होते हैं। आप कभी मुझे कंसिडर करोगे as a brand ambassador instead of Sunny Leone, या अपने ऑडियंस को रीच आउट करने के लिए आप सनी लियोनी के साथ काम करें, आपको ज़्यादा फायदे मिलेंगे?
टाइम चेंज हो गया। किसी ज़माने में जब हमारे को आई बॉल्स चाहिए थे स्टार्टिंग के अंदर, noise level, share of noise चाहिए था आपको, then we basically wanted somebody, some personality like Sunny Leone. उसके बाद जो नेक्स्ट लेवल जो आता है कि भाई तू भी यूज़ कर ले, तो अब हमारे जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो डिफरेंट है।
हम्म,
Kartik Aaryan is a brand ambassador, Gen Z. तो अब किसी ज़माने में फ्लेवर था, तो आज हम बोलते हैं अपने पार्टनर से पूछो कौन सा फ्लेवर चाहिए, राइट।
ओके,
किसी ज़माने में आप कभी भी कॉन्डोम जो है अपने पास के मेडिकल स्टोर से नहीं लेते थे, दूर से लेते थे जो आपको जानता नहीं है, क्योंकि ऐसा इमेजिन करते हैं कि वो पता नहीं मुझे देख रहा है, देख रहा है कि मैं क्या करूँ।
वो मम्मी को बता देगा आपके बेटे ने मेरे से कॉन्डम खरीद दिया।
<laughs> लेकिन अब आज की डेट में देखिए तो you look at Gen Z and youth, openly you ask. आज की डेट में लोग कॉन्शियस तो हो ही गए हैं,
हम्म, मतलब
लेकिन स्टिल uh, अभी भी बहुत बड़ा एक सेगमेंट है जो कॉन्डम को यूज़ नहीं करता। उनको लगता है कि यार फील नहीं आता, मेरी मैनली मैनलीनेस जो है वो फील नहीं होगी
फील नहीं आती। ये मेन मार्केटिंग प्रॉब्लम है आप लोगों के लिए कि people don't want to use a condom because feel नहीं आती।
है। इसीलिए skin thin, thinnest, world's thinnest, feel like skin, all sort of condoms we keep launching.
Okay, एक डायरेक्ट सवाल, ड्यूरेक्स के साथ आप कम्पीट कैसे करते हो, या सिर्फ ड्यूरेक्स मेरे आसपास है? <laughs> सिर्फ शहरों में ड्यूरेक्स ज़्यादा यूज़ किया जाता है, I am assuming price points अलग होते हैं।
Uh, शुरू के अंदर जब आप कोई भी ब्रांड फर्स्ट टाइम लाते हैं तो आपकी डिफरेंट एस्पिरेशंस होती हैं, right? Aspiration number one was what? Masses में हो, मास उसको यूज़ करे, we should have, we should sell maximum. Hindustan के अंदर Manforce condom 35% market share control करता है।
और number one. So once you reach to that level, उसके बाद आपका नेक्स्ट लेवल होता है। Now you take bigger and more premium kind of a brand as your direct competitor and you start working on that line. तो अब आज की डेट में हमारा फोकस वहाँ बहुत बढ़ गया है। Once you capture that mass level, then you come to this level.
Okay. As, as a consumer, as an urban consumer, और मैं बहुत ज़्यादा वेस्टर्नाइज्ड हूँ, मैं बहुत ज़्यादा अमेरिकनाइज्ड हूँ, अ, आप मुझे काउंटर कीजिए। समवेयर साइकोलॉजिकली मुझे ये लगता है कि शायद ड्यूरेक्स भी फट सकता है, मैनफोर्स भी फट सकता है, but I might choose Durex because again Indian brand नहीं है, वो मेरी मेंटालिटी है, क्योंकि मैं बेसिकली अर्बन हूँ, अर्बन लोग वेस्टर्नाइज होते ही हैं। Is this a problem you face from the consumers?
Absolutely not. It's not फटना. It's some kind of a perception of Durex, uh, international kind of a brand. That's a point one. The second basically is what? बहुत बड़ा रोल आता है जो बेचने वाला है उसका भी। He plays role chemist का।
Chemist. हाँ, करेक्ट।
हाँ, बहुत बड़ा रोल होता है। There he is a huge pusher.
Hmm,
तो आप इस डर से कोई ब्रांड नहीं लेते कि वो फट जाएगा, ऐसा नहीं होता। Plus some kind of status symbol is there. ये, ये मांगने वाली बात आती है ना कि हमने क्या मांगा, एक परसेप्शन होता है। हिंदुस्तान कहाँ से आ रहा है?
वाह,
हिंदुस्तान आज भी पुरानी
ब्रिटिश रूल, वाह।
ब्रिटिश रूल से आ रहा है, वही बेस्ट होगा। And we are very, we are very very proud of that, we have beaten everybody. We are number one condom.
Raw material में I am assuming कि कुछ फर्क होगा ही नहीं, राइट?
बिल्कुल। और हम लोगों ने क्या करा कि शुरू से क्या रखा, खास तौर पे mankind के अंदर खास बात क्या है, अ, अगर आप एज ए होल ज़्यादातर फार्मा देखें या ज़्यादातर कंपनीज में आप देखेंगे तो पाएंगे कि, अ, marketing is in their hand, manufacturing somebody else is doing. किसी और की फैक्ट्री में बनता है, आप करते हैं उसकी marketing. Number of brands, I not name those. हमारे वाले केस में 75% डन बाय अस। मैनफोर्स तो सिर्फ और सिर्फ इन आवर ओन प्लांट्स। जब आप लेट आते हो, लेट लॉन्च करते हो, जो मोस्ट प्रीमियम है, तो आप लेटेस्ट मशीन्स लाते हो। खास बात ये होती है, पुरानी नहीं, नहीं।
ओके।
और मैनफोर्स जो है 50 टेस्ट से होके निकलता है कि नहीं फटेगा।
<laughs> ताकि फटे नहीं, <laughs> कि बच्चे नहीं बने बेसिकली।
हाँ।
मजे करने या बच्चे चाहिए?
<laughs>
<laughs> सोच लो, कॉन्डम यूज करो। <laughs> एनीवे, आपका सबसे बड़ा चैलेंज ये है education, lack of consumer education. अभी ये market I am assuming grow करते जाएगा।
Slowly and gradually, I mean, uh, as people are becoming more conscious कि उनको बीमारी ना हो, they should enjoy, they should at least try. People, people have start, started trying now.
ट्राई करने से क्या होता है कि उनको लगता है कि नहीं यार महसूस हुआ।
हम्म। सेक्सुअल अवेयरनेस
और इसमें बहुत बड़ा रोल क्या आता है, रोल आता है पार्टनर का। If she insist then naturally,
लड़की okay
कैसे पॉसिबल है? Why should she would go for unsafe sex?
hmm
आदमी कुछ नहीं कर सकता।
fair fair. I generally feel, again ये मैं YouTube के डेटा के थ्रू कह रहा हूँ, सेक्सुअल अवेयरनेस बहुत बढ़ चुकी है और scientific curiosity related to sex बढ़ चुकी है।
हम्म।
लोग अभी समझे कि एसटीडीज होते क्या हैं। I don't think STDs के बारे में लोगों को पता भी था पहले। Generally sex as a topic के बारे में लोग बहुत कुछ सीख रहे हैं। Um, जो आपने Podcast के स्टार्ट में कहा, we were talking about Crocin and Viagra, मुझे याद नहीं क्या कॉन्टेक्स्ट था, बट आपने कहा कि इंडिया सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है वायग्रा का,
हाँ, नहीं नहीं नहीं, इंडिया सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है आ, किसी भी दवाई का।
किसी भी दवाई का।
अगर आप फॉर एग्जांपल दुनिया में every fourth tablet capsule sold is made in India.
जी Okay,
It is manufactured, exported.
हमने वायग्रा को क्यों हाईलाइट किया था वहाँ, कुछ कॉन्टेक्स्ट था?
वायग्रा को इसलिए हाईलाइट किया था कि मुझे मैनफोर्स को बताना था आपको।
<laughs> इंडिया में लोग खरीदते हैं वायग्रा
<laughs> हाँ, खरीदते हैं।
बहुत ज़्यादा।
मैन हमारी manforce tablet भी तो आती है ना,
Manforce tablet is basically Viagra.
tablet भी आती है। हाँ, अब मैनफोर्स कॉन्डम लॉन्च क्यों किया था हम लोगों ने? Because we had Manforce tablets,
Hmm,
इसलिए।
वो ब्रांडिंग ऑलरेडी थी।
हाँ जी, अब मैनफोर्स कॉन्डम की वजह से मैनफोर्स टैबलेट किसी लोग अच्छी हो जाती है।
ओके, फेयर, पैकेज डील है, हैप्पी मील।
पैकेज डील है। हाँ।
<laughs> तो बेसिकली पता है मैंने वायग्रा के बारे में कब पहली बार सुना था?
हम्म,
uh, मुंबई में एक बहुत मशहूर पान की दुकान थी साउथ बॉम्बे में, और वहाँ एक पान होता था पलंग तोड़ पान, और पलंग तोड़ पान के अंदर वो may be Manforce Viagra crush करके डालते थे, वायग्रा टैबलेट क्रश करके।
हाँ,
पर ये सेफ होता है क्या पान के अंदर डाल के?
कहीं पर भी डाल के सेफ होता है, इन द सेंस कि अब एक्चुअली एक्चुअली तो ये डॉक्टर्स के द्वारा ही लेना चाहिए, मतलब एक्चुअली, बट ले लेते हैं।
हाँ, लोग ले लेते हैं,
और लेते कैसे हैं कि just show off their manliness.
उसके बदले योगा कर लो। <laughs> योगा से भी टेस्टोस्टेरोन बढ़ता है, मजबूती आ जाती है। It's basically that, right?
जिस जहाँ पर भी ये हिंदुस्तान ऐसी जगह है, मतलब वर्ल्ड में ऐसा जगह है, यहाँ तो है ही ऐसा, जहाँ पर भी एस सी एक्स आता है लिखा हुआ, वहाँ पर look at the eyeballs, views कमाल के आते हैं।
Views, views तो ओके, सॉरी हम सेक्सुअल हेल्थ के टॉपिक को इतना ज़्यादा स्ट्रेच करें क्योंकि अब तक ना लोग शायद पेरेंट्स के साथ ही Podcast सुन रहे थे, अभी लोगों के घर में झगड़े स्टार्ट हो गए हैं। झगड़े नहीं पर मम्मी अब पीट रही हैं ऐसे कि क्या सुन रहा है तू। Anyway sorry bro and mummy अगर आप अभी तक Podcast देख रहे हो। पर आ, आप और भी प्रोडक्ट्स के बारे में सोच रहे हो? क्योंकि ये बेसिकली एक तगड़ा ब्रांड बन चुका है honestly.
Hmm.
I am sure as a capitalist, as a business person आप सोच रहे होंगे
हमेशा सोचते हैं कि आ, क्या और कर सकते हैं, तो हम अब जाते हैं आयुर्वेदा की तरफ।
related to sexual health.
हाँ जी बिल्कुल, shilajit.
Shilajit, Okay,
सो अभी हम लोगों ने रिसेंटली कंपनी बाई करी है उपकर्मा के नाम से, तो वो शिलाजीत बेचती है, तो that sells a lot.
Shilajit भी टेस्टोस्टेरोन से रिलेटेड है।
बिल्कुल, टेस्टोस्टेरॉन्स भी बढ़ाती है और as a whole naturally I mean other things also,
okay, मतलब it's for stamina and healthiness.
stamina या
Okay, lube भी बनाते हो?
uh, नहीं नहीं uh, सोचा नहीं, प्लस सर्टन रेगुलेशंस हैं, सर्टन लॉज हैं, सर्टन प्रॉब्लम्स हैं, so we don't want to come कि वहाँ पर हमें कोई दिक्कत आए।
Okay, any reason why not? Okay, because I would assume एक इंडियन ब्रांड के लिए, और ये मैं सिर्फ सेक्सुअल हेल्थ के बारे में नहीं बात कर रहा हूँ, जनरली ब्रांड्स के बारे में बात कर रहा हूँ कि if Durex has a foreign business has created things, मतलब उनके प्रोडक्ट्स हैं, उनकी एक वो रिंग भी आती है, एक <laughs> वाइब्रेटिंग रिंग। <laughs> मुझे इतना क्यों पता है? <laughs> मैं बस मुझे याद रहती है चीज़ें, आप लोगों को भी पता, आपको याद नहीं रहती, पर एक रिंग भी आती है, लूप भी आता है। I would assume that the same products should get made in India, make in India.
शायद अभी इतने खुले नहीं हम लोग, uh, शायद हो सकता है आने वाले टाइम में ऐसा हो जाए, बट uh, कोई भी वो चीज़ uh, जहाँ पर थोड़ी सी भी रेगुलेटरी आएगी या लॉ आएगा, we take all the precautions. Very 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 law abiding company.
<laughs> जितना मैंने जेन जीज को जाना है सर, I feel कि इन चीज़ों की नीड होगी।
<laughs> आज भी ज़रूरत है
<laughs> पर और भी होने वाला है,
और भी होने वाली है। और जो चीज़ नहीं होती उसकी ज़्यादा नीड होती है।
मतलब आ हम्म
जो चीज़ नहीं मिलती आराम से उसकी नीड ज़्यादा बन जाती है।
हम्म लोग एकदम खुल के सेक्सुअल कंटेंट भी बना रहे हैं इंस्टा पर। अब हर किसी को अगर ग्रोथ चाहिए ना, सेक्सुअल कंटेंट बना दो।
हम्म, दबा के। हम्म। आपको सबसे ज़्यादा आई बॉल चाहिए, कुछ भी आप बात कीजिए सेक्स के ऊपर, look at any podcast anywhere, millions में आते हैं।
हम्म या फेयर हैक होती है।
हम्म।
आ, पर हम साफ सुथरे हैं सर, हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं, not just sex.
कुछ आप कहना चाहोगे जनरली, वो जो, मैं फिर से आपसे पूछूंगा मैक्रो पर्सपेक्टिव के बारे में, बर्ड्स आई व्यू के बारे में। I am assuming at least ये मैं YouTube के थ्रू कह रहा हूँ, भारत सेक्सुअली अवेयर हो रहा है, लोग प्रोटेक्शन यूज़ कर रहे हैं। Anything else you have noticed about this trend
हाँ, nothing special.
interior India में?
इंटीरियर इंडिया के अंदर आज की डेट में जितना भी डेटा कंज्यूम होता है मोबाइल फ़ोन का, वो उन्हीं मूवीज़ के लिए होता है। अगर आप आज की डेट में देखें तो मैक्सिमम डेटा अगर आप कहीं पर भी कंज्यूम होता है तो what basically is being seen. I mean, और बड़ी हैरानी की बात क्या होती है कि जो रीजनल लोकल इन्फ्लुएंसर्स हैं वो बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं उनकी लाइफ में। आ, किसी ज़माने में हमारा ऐसा था कि एक आपने नेशनल इन्फ्लुएंसर लिया, सुपरस्टार, बिग मॉडल। आज की डेट में आ, उसके बाद स्टेट वाइज हो गया, आज की डेट में रीजनल हैं, शहर वाइज भी हैं जो बहुत ज़्यादा एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करते हैं। Instagram और YouTube आने के बाद हमारी लाइफ में बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स हैं।
Okay, got it. Um, okay, moving away from sexual health finally, मज़ेदार सेक्शन थी ये। ऐसे लगा है कि मैंने सिर्फ दस मिनट तक आपसे बात की है, uh, मज़ा आ रहा है आज के कॉन्वर्सेशन में, बट यही है एंड सर। uh, बहुत कुछ सीखा है आज, wow, blown away, blown away on like many fronts. एक अलग इंडस्ट्री के बारे में सीखा है, आपके बारे में सीखा है, लाइफ के बारे में सीखा है, कॉन्डम्स के बारे में सीखा है, बहुत कुछ हुआ है आज। ये बहुत तगड़ी कॉन्वर्सेशन थी।
Thank you so much. Uh, I really enjoyed it. Uh, in this place has a different kind of a vibe.
Thank you, thank you sir, thank you for giving your time.
Thank you so much for inviting me. Thank you so much.
Even I am sure जब हम podcast रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, I always sense my boys' energy जो रूम में बैठे हुए हैं, are they liking it, are they getting bored, because मैं इन्हें जानता हूँ। And trust me, we all been listening very carefully, so it shows कि जो भी चीज़ आपने कही है, it's all coming from a place of experience and having seen a lot of life. तो because of that we appreciate your time, क्योंकि I know your time is very valuable sir right now, but that the fact that you gave us so long for a conversation says a lot about you. So genuinely, thank you sir, means a lot.
Thank you very much. Thanks a lot. Thank you.
Thank you sir.
Thank you.
तो दोस्तों ये थी आज की कॉन्वर्सेशन, मुझे बहुत बढ़िया लगा इनसे बात करके। ऑफ कोर्स मज़ेदार कॉन्वर्सेशन थी, मैन फोर्स से रिलेटेड बातें करी हमने, बहुत खुल के बातें करी राजीव सर ने। I personally feel कि मुझे भी काफ़ी ज़्यादा मेंटरिंग मिल गई। पता रहता है यार कि अगर बिजनेसेस ग्रो करने, अगर लीडर बनना है लाइफ में तो अग्रेसिव एटीट्यूड रहना चाहिए, टाइगर जैसा एटीट्यूड रहना चाहिए। पर जब आप असल में एक टाइगर से बात करते हो ना, तब एक एनर्जी रब ऑफ हो जाता है। एंड I hope कि आप लोगों ने भी ऐसे टाइगर के एटीट्यूड से सीखा। Rajeev Juneja sir definitely show पर लौट कर आएंगे। अगर आपको ये वाली कॉन्वर्सेशन अच्छी लगी तो मुझे ये बताइए कि आपको और कौन से एंटरप्रेन्योर्स की बातें सुननी है, कमेंट्स में बताइए। I hope to do many more business and entrepreneurship based episodes, specially हमारी मातृभाषा hindi में। trs बहुत ही जल्द लौट के आएगा। Keep supporting.